हेलो, आप सभी बीएलओ साथियों का हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम यह सीखेंगे कि हम किस प्रकार से garuda app के माध्यम से form 8 प्रारूप 8 किसी भी मतदाता के नाम में त्रुटि होने पर हम किस प्रकार से garuda app के माध्यम से सुधार कर सकते हैं। तो चलें वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला काम हम क्या करेंगे, अपने मोबाइल पर garuda app ओपन कर लेंगे। तो कुछ इस तरह से आपसे परमिशन मांगी जाएगी। तो यहाँ पर आपको ओनली दिस टाइम पर टच करना है। फिर इसके बाद आपको ये थ्री लाइंस दिखाई दे रही होंगी मेनू बार की, तो यहाँ पर आपको टच करना है। फिर इसके बाद आपको फॉर्म्स पर टच करना है। फिर आपको form 8 यहाँ पर टच करना है। तो आपको कुछ इस तरह से मोबाइल के स्क्रीन पर दिखाई देगा। यहाँ पर आप पहला ऑप्शन का चुनाव तब करेंगे यदि आपको मतदाता को किसी एक स्थान से दूसरे स्थान पर शिफ्ट करना है। दूसरा ऑप्शन है करेक्शन ऑफ एंट्री, तो दूसरे विकल्प पर आप मतदाता का नाम, पिता पति का नाम, जन्म तिथि आदि परिवर्तन कर सकते हैं। तीसरा ऑप्शन है आपका issue of replacement EPIC without correction. यदि आप किसी मतदाता का बिना कुछ परिवर्तन किए हुए पर दूसरा परिचय पत्र मंगाना चाहते हैं तो आप तीसरे ऑप्शन पर टच करना है आपको। चौथा ऑप्शन है आपका request for marking as person with disability, मतलब यदि कोई मतदाता किसी भी प्रकार से विकलांग है तो इस ऑप्शन को आप सेलेक्ट करके उसकी विकलांगता को आप मार्क कर सकते हैं। चूँकि हम इस वीडियो में मतदाता का नाम परिवर्तन करना चाहते हैं, नाम त्रुटिपूर्ण होने के कारण उसका नाम सुधारना चाहते हैं, तो हमको दूसरे ऑप्शन पर सेलेक्ट करना होगा। तो चले यहाँ पर हम टच कर देते हैं। Do you already have voter ID number, तो यहाँ पर आपको पहला ऑप्शन पहले से ही सेलेक्ट मिलेगा। यहाँ पर आपको कोई काम नहीं करना है। इसके बाद आपको सीधे नेक्स्ट पर टच करना है। Please enter applicant voter ID, तो यहाँ पर आपको उस मतदाता की इपिक आईडी संख्या लिखनी है जिस मतदाता के परिचय पत्र में आप सुधार करना चाहते हैं। तो चलिए हम उसका इपिक नंबर लिख लेते हैं। इपिक आईडी नंबर लिख लेने के बाद आपको फैच डिटेल यहाँ पर आपको टच करना है। We have found a record for your entered voter ID, please proceed. मतलब इसका ये है कि आपने जिसकी इपिक आईडी नंबर यहाँ पर लिखी है उसका रिकॉर्ड जो है प्राप्त हो चुका है। अब आपको प्रोसीड पर टच करना है। तो चलिए प्रोसीड पर टच कर देते हैं। तो कुछ इस तरह से आपको उस आवेदक की समस्त जानकारियाँ दिखाई देंगी। फिर इसके बाद आपको क्या काम करना है, नेक्स्ट पर टच करना है। तो आपको कुछ इस तरह से मोबाइल के स्क्रीन पर दिखाई देगा। अब यहाँ पर आपको कुछ जानकारियाँ पहले से ही भरी हुई दिखाई देंगी और कुछ जानकारियाँ आपको भरना पड़ेगा। यहाँ पर आपको मतदाता का नाम पहले से ही भरा हुआ प्राप्त होगा, मतदाता का सरनेम, मतदाता का आधार नंबर और मतदाता का मोबाइल नंबर, ये जानकारियाँ आपको और भरनी पड़ेगी। तो चलिए इन जानकारियों को भर लेते हैं। समस्त जानकारी को भर लेने के बाद फिर आपको नेक्स्ट पर टच करना है। फिर इसके बाद आपको कुछ इस तरह से दिखाई देगा। यहाँ पर आपको फिर से पुनः नेक्स्ट पर टच करना है। तो आपको कुछ इस तरह से मोबाइल के स्क्रीन पर दिखाई देगा। यदि आप मतदाता के नाम में परिवर्तन करना चाहते हैं तो आपको इस पहले ऑप्शन को चुनना है। यदि आप मतदाता के लिंग में परिवर्तन करना चाहते हैं तो आपको दूसरे ऑप्शन को चुनना है। यदि आप मतदाता की जन्म तिथि में सुधार करना चाहते हैं तो आपको तीसरा ऑप्शन चुनना है। यदि आप मतदाता के रिलेशन टाइप संबंध में सुधार करना चाहते हैं, जैसे पिता आब्लिक पति, तो आपको इस ऑप्शन को चुनना है। रिलेशन नेम, यदि मतदाता के आप पिता या पति के नाम में सुधार करना चाहते हैं तो आपको इस ऑप्शन का चुनाव करना है। यदि आप मतदाता के एड्रेस पते में सुधार करना चाहते हैं तो आपको इस ऑप्शन का चुनाव करना है। यदि आप मतदाता के मोबाइल नंबर में सुधार करना चाहते हैं तो आपको इस ऑप्शन का चुनाव करना है। यदि आप मतदाता के फ़ोटो में सुधार करना चाहते हैं तो आपको इस ऑप्शन को चुनना है। क्योंकि हमको मतदाता के नाम में सुधार करना है इसलिए हम पहले ऑप्शन को चुनेंगे, तो आपको यहाँ पर टच करना है। तो इस तरह से बॉक्स में आपको सही का निशान दिखाई देगा। फिर इसके बाद आपको क्या करना है, नेक्स्ट पर टच करना है। तो आपको कुछ इस तरह से स्क्रीन पर दिखाई देगा। यहाँ पर आपको इंटर योर नेम, यहाँ पर आपको मतदाता का सही नाम लिखना है और फिर इसके बाद मतदाता का सरनेम लिखना है। तो चलिए ये जानकारी को भर लेते हैं। तो इस तरह से आपको मतदाता का सही नाम और सही सरनेम लिख लेने के बाद मतदाता के द्वारा जो आपको सही नाम के संबंध में जो दस्तावेज उपलब्ध कराए गए हैं उस दस्तावेज को आपको यहाँ से अपलोड करना है। तो आपको यहाँ पर कैमरा के आइकॉन पर टच करना है। फिर इसके बाद आपको कैमरा पर टच करना है और इस तरह से आपको संबंधित दस्तावेज की मोबाइल से फ़ोटो खींच लेना है। फ़ोटो खींचने के लिए आपको इस वाइट सर्कल पर टच करना है। फिर इसके बाद आपको ओके पर टच करना है। फिर इसके बाद आपको संबंधित दस्तावेज को अच्छी तरह से क्रॉप कर लेना है।
तो इस तरह से क्रॉप कर लेने के बाद फिर आपको कॉर्नर में एक सही का निशान दिखाई देगा, यहाँ पर आपको टच करना है। फिर इसके बाद आपको नेक्स्ट पर टच करना है। तो कुछ इस तरह से आपको मोबाइल के स्क्रीन पर दिखाई देगा। प्लेस ऑफ एप्लीकेशन, यहाँ पर आपको उस स्थान का नाम लिखना है जहाँ पर आपको आवेदक के द्वारा फॉर्म उपलब्ध कराया गया है, मतलब गांव या शहर का नाम लिखना है। स्थान का नाम लिख लेने के बाद फिर आपको डन पर टच करना है। नीचे तरफ आपको आवेदक की वो जानकारी दिखाई देगी जिसमें आपने परिवर्तन किया है। समस्त जानकारियों को आपको अच्छी तरह से चेक कर लेना है। यदि आप संतुष्ट हो जाते हैं कि समस्त जानकारी सही है, इसके बाद आपको कन्फर्म पर टच करना है। तो कुछ इस तरह से आपको एक नोटिफिकेशन प्राप्त होगा। साथ ही यह नोटिफिकेशन आवेदक के मोबाइल पर भी जाएगा मैसेज के रूप में। यहाँ पर लिखा होगा your application has been submitted successfully, साथ में दिनांक भी आपको दिखाई देगा। उसके नीचे आपको एक रेफरेंस आईडी दिखाई देगी, उस रेफरेंस आईडी को आपको आवेदक के फॉर्म्स के ऊपर लिख देना है। फिर इसके बाद आपको ओके पर टच करना है। तो कुछ इस तरह से आप garuda app के होम पेज पर आ जाएंगे। आशा करते हैं कि आज की वीडियो देखने के बाद आप garuda app के माध्यम से प्रारूप आठ का फॉर्म किस प्रकार से भर सकते हैं, किस प्रकार मतदाता के नाम में परिवर्तन सुधार कर सकते हैं, आपको समझ में अच्छी तरह से आ गया होगा। यदि किसी भी प्रकार की दिक्कत हो आप कमेंट करें, हम ज़रूर आपकी मदद करेंगे। इसी तरह हमारी आपको वीडियो प्राप्त होती रहे, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।